दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं जय the news. Maharashtra में शिवसेना के सांसद Sanjay raut के द्वारा की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अब महाराष्ट्र की राजनीति में पूरी तरह से भूचाल मच चुका है। लगातार अब जो है कार्रवाई होनी शुरू कर, हो गई है, वो भी नेताओं के खिलाफ में। आप सबको पता होगा कि शिवसेना के सांसद Sanjay raut ने कुछ दिनों पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके द्वारा बीजेपी नेताओं के ऊपर कई बड़े आरोप लगाए गए थे, जिसके बाद जो बीजेपी के नेता हैं उनके द्वारा भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Sanjay raut की उन आरोपों का, आरोपों का जो है जवाब दिया गया था, जिनमें से नारायण राणे और किरीट सोमैया दो के दोनों लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने जो है Sanjay raut को रिप्लाई दिया था। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आ रही है, जहां मुंबई नगर निगम के जो ऑफिसर हैं उन्होंने आज जो है एक बहुत ही बड़ा प-, कदम उठाया है और उन्होंने भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के जुहू स्थित आवास पर जो बंगला है उनका, वहां पर निरीक्षण करने के लिए पहुंचे हैं। आप सबको बता दूं कि जैसा कि आ रहा है कि नारायण राणे के इस बंगले में सीआरजेड का कथित रूप से उल्लंघन किया गया है, जिसको लेकर जो बीएमसी के जो नगर निगम के जो ऑफिसर हैं वो जो है उस बंगले का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे हैं और वहां पर जो है छानबीन कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात कि इसको लेकर ये भी अपडेट दी गई है कि परीक्षण मतलब निरीक्षण करने से पहले इन ऑफिसर ने, बीएमसी के जो ऑफिसर हैं इन्होंने जो है एक सीध, ए, नोटिस भेजी थी। आपको बता दूं कि इस तरह की कार्रवाई नारायण राणे के ऊपर करने के बाद अब जो है uddhav thackeray government के ऊपर भी सवाल उठने स्टार्ट हो गए हैं, जहां पर लगातार लोगों द्वारा बोला जा रहा है कि ये जो है सिर्फ और सिर्फ बदले की भावना से नारायण राणे के ऊपर कार्रवाई की जा रही है, क्योंकि ऐसा भी अपडेट दी जा रही है कि नारायण राणे की इस बंगले की तलाशी नगर निगम के ऑफिसर के द्वारा कुछ दिनों पहले ली गई थी, मतलब कि उन्होंने जो है इस पर निरीक्षण किया था, लेकिन उसके बावजूद अब जब सु-, अ, Sanjay raut के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया और इसमें उन्होंने कई आरोप जो है इन लोगों के ऊपर लगाए थे, साथ में ही इनके द्वारा मतलब कि नारायण राणे के द्वारा Sanjay raut का जो है रिप्लाई दिया गया था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, उसी का जो है बदला लेने के लिए अब जो है जानबूझ के इस तरह की कार्रवाई की जा रही है। आपको बता दूं कि बीजेपी नेता किरीट सोमैया को भी एक नोटिस भेजी गई है, उनके ऊपर भी आरोप लगाया गया है कि उन्होंने कोविड का उल्लंघन किया था, मतलब कि कोविड के जो टर्म एंड कंडीशन है उसका जो उल्लंघन किया था, जिसके खिलाफ में उनको जो है एक नोटिस भेजी गई है, मुंबई पुलिस के द्वारा उनको जो है बुलाया गया है। साथ में ही इधर जो है नारायण राणे को भी एक नोटिस भेजी गई है और नारायण राणे के घर का निरीक्षण करने के लिए बीएमसी के जो ऑफिसर हैं वो पहुंचे हैं। बाय the way, आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।